भाई मिलियंस में सब्सक्राइबर्स लेके कुछ फैंटेसी एक्सपर्ट्स आपको ऐसे कॉम्बिनेशंस दे रहे हैं इंडिया वर्सेस पाकिस्तान वाले मैच में, जहाँ पे 5-5 बैटर्स उनकी टीम में हैं, जहाँ पे सभी को पता है कि पिच में रन्स बनने नहीं हैं, पेसर्स डोमिनेट करने हैं, फिर भी आपको ऐसा फाइनल टीम प्रोवाइड किया जाता है। और ये टीम ना ऑलमोस्ट 3 लाख लोगों ने देखा है। अगर 30,000 बंदों ने भी इस टीम को डायरेक्ट कॉपी करके लगाया होगा, सोचिए उनका कितना नुकसान हुआ होगा, क्योंकि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान वाले मैच में सभी बहुत ज़्यादा हाई इन्वेस्ट करते हैं। तो किसको सुन रहे हैं आप, किसको देख रहे हैं, किसको फॉलो कर रहे हैं, थोड़ा सा ध्यान में रख के और खुद को थोड़ा सा समझा के, ठीक है। अच्छा, साउथ अफ्रीका वर्सेस बांग्लादेश का मैच है। जितना ज़्यादा हो सके हम लॉजिकली बात करेंगे एंड एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनाने का कोशिश करेंगे, ट्रम्प प्लेयर्स भी हम ढूंढने का कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले एक लाइक करके शुरुआत कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल बटन को ज़रूर से दबाएं ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास ज़रूर से जाए। अब यहाँ पे दोनों टीम्स का प्लेइंग 11 पिछले मैच का आप देख सकते हैं। एक चीज़ मैं नोटिस करवाना चाहूँगा आपसे कि यहाँ पे बांग्लादेश का प्लेइंग 11 देखिए, एक लेफ्ट हैंड बैटर, दूसरा लेफ्ट हैंड बैटर, तीसरा लेफ्ट हैंड बैटर, चौथा लेफ्ट हैंड बैटर, चार चार लेफ्ट हैंड बैटर्स होने के कारण क्या आज तबरेज़ शमशी को खिलाया जा सकता है केशव महाराज के जगह? क्योंकि उनका जो नेचुरल एंगल है वो लेफ्ट हैंडर्स के बॉडी से बॉल को बाहर लेके जाएंगे। ये एक पॉइंट हो सकता है। अगर ये सेम ही प्लेइंग 11 खेलता है साउथ अफ्रीका का, तो क्या आज एडन मार्करम बॉलिंग कर सकते हैं क्या राइट आर्म ऑफ स्पिन, या फिर ट्रिस्टन स्टब्स क्या बॉलिंग कर सकते हैं? ज़्यादा चांसेस एडन मार्करम के होंगे अगर कोई right arm off spinner bowling करता है तो। ये बात आपको ध्यान में रख के चलना है और यही चीज़ मैं आपको याद दिलाना चाहता था। अब साउथ अफ्रीका का प्लेइंग 11 देखेंगे, यहाँ पे एक लेफ्ट हैंड बैटर और यहाँ पे एक लेफ्ट हैंड बैटर, बाकी सारे राइट हैंड बैटर्स हैं। तो ओपोनेंट टीम में मतलब बांग्लादेश के पास कोई लेग स्पिनर है क्या? बिल्कुल, रिशाद हुसैन है। अब पिच में लेग स्पिनर को बहुत ज़्यादा मदद क्या मिलेगा? मुझे नहीं लगता। साउथ अफ्रीका के बैटर्स का क्वालिटी देखेंगे एंड उसके सामने रिशाद हुसैन का बॉलिंग क्वालिटी देखेंगे, मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होंगे। हालांकि एक मैचअप यहाँ पे भी आपको सीधा सीधा हल्का सा तो दिख रहा है, ठीक है। अच्छा दोस्तों, ये जो बांग्लादेश पिछले मैच में प्लेइंग 11 खिलाया था, इसमें क्या आप कोई गलती नोटिस कर पा रहे हैं? बताइए तो मुझे। ये मैच कहाँ पे होगा? न्यूयॉर्क पे होगा ना। न्यूयॉर्क पे पेसर्स डोमिनेट करते हैं। आज अगर न्यूयॉर्क के अंदर बांग्लादेश पिछले मैच की तरह सिर्फ 3 ही पेसर के साथ उतरा, वो अपने पैर पे मारेंगे कुलाड़ी, क्योंकि इनके पास 2 स्पिनर हैं, Shakib being the main spinner, उनके साथ रिशाद हुसैन, ये दोनों इनके स्पिनर्स हैं।
ठीक है, तो इनका जो टेम्पलेट है ये 2 स्पिनर के साथ खेलते हैं और 3 पेसर के साथ जाते हैं। इक्का दुक्का ओवर महमूदुल्लाह डाल लेते हैं, कभी कभी शोमो सरकार से बॉलिंग करवा लेते हैं। बट अगर आप न्यूयॉर्क पे खेल रहे हैं, पाकिस्तान ने क्या किया पिछले वाले मैच में, 4-4 पेसर खिलाए, इंडिया के पास भी 4 ही पेसिंग ऑप्शन थे, तो आज भी बांग्लादेश को 4 पेसर के साथ जाना चाहिए और शोरीफुल इस्लाम को इंक्लूड करना चाहिए, चाहे किसी एक्स्ट्रा बैटर को हटा के ये एक्स्ट्रा पेसर को इंक्लूड करे या फिर रिशाद हुसैन को हटा के ये एक एक्स्ट्रा पेसर को खिलाए। ये बांग्लादेश टीम को आज करना ही पड़ेगा अगर न्यूयॉर्क के पिच के ऊपर साउथ अफ्रीका को एक टफ फाइट देना है या फिर जीतना है तो, समझ रहे हैं। अगर दोनों टीम का बैटिंग फॉर्म का तुलना करेंगे ना तो साउथ अफ्रीका के तरफ से टॉप ऑर्डर में ठीक है, क्विंटन डिकॉक उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है, बट क्योंकि आज विकेट कीपिंग भी करेंगे प्लस टॉप ऑर्डर में बैटिंग, इनको लेना बनता है। हेनरिक क्लासन, क्रिस्टन स्टब्स कितने अच्छे फॉर्म में है ये मुझे बताने का ज़रूरत नहीं है। दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से ट्रिस्टन स्टब्स, सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से हेनरिक क्लासन अच्छे रिदम में आ रहे हैं। रीजा हेनरिक्स डोमेस्टिक में अच्छा किए थे, अभी वर्ल्ड कप में उतना खास तो नहीं किए हैं जितना करना चाहिए था। एडन मार्करम आईपीएल में ज़्यादा खेले नहीं, बट एक स्टेबल प्लेयर है, हम ट्रस्ट कर सकते हैं। डेविड मिलर का बांग्लादेश के सामने खतरनाक रिकॉर्ड है, रुक जाइए थोड़ा, मैं आपको स्टैट वगैरह सब कुछ दिखाऊंगा। तो इनके बैटिंग में फिर भी दमखम है, बट बांग्लादेश के बैटिंग में देखेंगे तो टॉप ऑर्डर में शोमो सरकार फॉर्म में नहीं है, लिटन दास फॉर्म में नहीं है, सकीब अल हसन इनका प्रीमियम प्लेयर ये भी फॉर्म में नहीं है, इनका कैप्टन खुद शांतो फॉर्म में नहीं है, तंजिद हसन अपने घर पे जब जिम्बाब्वे आए थे बांग्लादेश के अंदर तब चले थे, उसके बाद से नहीं चले। अब रिसेंटली बांग्लादेश यूएसए के साथ जो सीरीज खेला था बायलैटरल, वहां पे 2 ही बंदे परफॉर्मेंस किया, एक तौहीद हृदय और एक मोहम्मदुल्लाह, ठीक है। तो इन्हीं दोनों के ऊपर इनका बैटिंग कहीं ना कहीं रिलाई कर रहा है। तो बांग्लादेश के बैटिंग से आप बहुत ज़्यादा प्लेयर नहीं लेंगे ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि कोई परफॉर्मेंस नहीं कर रहा। ऑन the other hand अगर बांग्लादेश के बैटिंग से आप कोई प्लेयर नहीं ले रहे तो साउथ अफ्रीका के बॉलर्स आपको ज़्यादा से ज़्यादा कवर करना है, जितने भी बॉलर्स खेलेंगे आपको कवर करना है, इंक्लूडिंग एडन मार्करम, शायद आज ये बॉलिंग कर जाए, लॉजिक मैंने आपको पहले ही समझा दिया है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर बातें समझ में आ रहा है एक लाइक ज़रूर कर दे, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, और कोई भी सवाल है तो कमेंट करके मुझसे ज़रूर से पूछ लें। और अगर कमेंट नहीं करना चाहते तो इंस्टाग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे जाके डायरेक्ट मैसेज मुझे कर सकते हैं, ठीक है। अब मैच वहाँ पे शुरू होगा सुबह 10:30 बजे, ये बात आपको ध्यान में रखना है। वहाँ पे सुबह का मैच है, मतलब पिच में अर्ली मॉइस्चर होगा। कैप्टन टॉस जीत के बोलेंगे हमें भाई बॉलिंग फर्स्ट करना है, हम शुरुआत में जो अर्ली मॉइस्चर है उसको यूज़ करके विकेट्स निकालना चाहते हैं, ओपोनेंट को कम से कम रन्स पे रिस्ट्रिक्ट करना चाहते हैं, ठीक है।
अब TELEGRAM का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में एंड पिन्ड कमेंट में मिल जाएगा। इसका क्या मतलब है, TELEGRAM पे फाइनल अपडेट्स आपको मिलते हैं टॉस के बाद। अगर कोई भी प्लेइंग 11 में चेंज होता है या फिर हम अपने फाइनल कॉम्बिनेशन में कोई भी चेंज करते हैं विद कैप्टन वाइस कैप्टन, आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। हेड टू हेड मैचेस के बारे में बात करेंगे। अब पिच के बारे में ज़्यादा बात करके फ़ायदा ही नहीं। कल ही आपने इंडिया वर्सेस पाकिस्तान वाला मैच देखा, पेसर्स का डोमिनेशन देखा, बैटर्स फंस के खेल रहे थे, बॉल थोड़ा सा रुक के आ रहा था, पिच में अनइवन बाउंस बहुत ज़्यादा था पहले, अभी उतना ज़्यादा नहीं है, बट फिर भी बहुत अच्छा बैटिंग फ्रेंडली कंडीशंस तो आपको दिखेंगे नहीं, स्पेशली फर्स्ट इनिंग के अंदर तो बिल्कुल नहीं, ठीक है। अब हेड टू हेड मैचेस के बारे में बात कर लेते हैं। 8 बार आमना सामना हुआ है, आठों के आठों बार साउथ अफ्रीका जीता है डेफिनेटली। अब रिसेंट मैचेस चेकआउट करेंगे। ये मैच 2022 T20 world cup में खेला गया था, जहां पे 205 बनाया था बैटिंग फर्स्ट करते हुए साउथ अफ्रीका ने। बैटिंग सेकंड करते हुए बांग्लादेश ऑल आउट हो गया। क्विंटन डिकॉक का 63 आया था बैटिंग फर्स्ट करते हुए। नॉर्किया का 4 विकेट, जिस रिदम में बंदा है आज भी ऐसा ही परफॉर्मेंस ये दे सकता है। शामशी का 3 विकेट, जैसे कि मैंने बोला था शामशी 3 विकेट लेके गए हैं। केशव महाराज का 1 विकेट, रबाडा का 1, लीटन दास 34 किया है मर मर के ऑलमोस्ट 100 के स्ट्राइक रेट से। शकीब का 2 विकेट, तस्किन का 1, अफीफ हुसैन का 1, हसन महमूद का 1, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से और एक T20 world cup का मैच जहाँ पे बांग्लादेश 84 पे ऑल आउट हो गया। यहाँ पे मेहदी हसन का 27 था नंबर 6-7 पे आके, लिटन दास 24 किया था, वो भी 36 बॉल में, मतलब कितना फंस के खेला था सोच सकते हैं। तस्किन अहमद का 2 विकेट सेकेंड इनिंग के अंदर, क्विंटन डिकॉक 16 रन, नॉर्किया का देखिए फिर से परफॉर्मेंस है, रबाडा का यहाँ पे 3 विकेट, शामशी का फिर से नाम आ गया। तो शामशी कितना इंपॉर्टेंट है आपको समझ में आ रहा है बांग्लादेश के सामने, ठीक है। अब खेलेंगे कि नहीं मुझे तो नहीं पता। अब 2017 में ये बायलैटरल सीरीज हुआ था जो कि साउथ अफ्रीका के अंदर खेला गया था। यहाँ पे साउथ अफ्रीका ने वन साइडेड जीता ऑलमोस्ट। डेविड मिलर का 101 not out, number 5 पे आके ये पारी आया था। सोमो सरकार बैटिंग सेकंड करते हुए 44, शकीब अल हसन का 2 विकेट। यहाँ पे भी साउथ अफ्रीका बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीता, हाई स्कोर किए थे। क्विंटन डिकॉक का टॉप ऑर्डर से 59 आया था, डेविड मिलर का अगेन 25 not out. ये डेविड मिलर अलग ही है बांग्लादेश के सामने, आउट ही नहीं होता बंदा, ठीक है। सोमो सरकार अगेन बैटिंग सेकंड करते हुए 47, आज डिफरेंशियल प्लेयर के तौर पे आप ट्राई कर सकते हैं। क्या पता अगर सेम ही कॉम्बिनेशन के साथ जाते हैं बांग्लादेश, क्योंकि पिछला मैच श्रीलंका को हरा के आ रहे हैं, तो शायद सेम ही कॉम्बिनेशन के साथ जाए और सोमो सरकार आपको फोर्थ पेसर के तौर पे खेलते हुए आपको दिखे। ये राइट आर्म मीडियम डाल लेते हैं ना, इसी कारण की वजह से, ठीक है। बैटिंग तो ओपनिंग कर ही रहे हैं। यहाँ पे साउथ अफ्रीका फिर से जीत गया बैटिंग फर्स्ट करते हुए। अब साउथ अफ्रीका का देखोगे 3-4 विकेट से ज़्यादा गिरा ही नहीं है जब भी बांग्लादेश के सामने खेले हैं, समझ रहे हो। यहाँ पे क्विंटन डिकॉक का टॉप ऑर्डर में 44, डेविड मिलर का again 30 not out, Soumya Sarkar again batting second करते हुए 37, मुस्तफिजुर रहमान का 1 विकेट। तो पैटर्न आप नोटिस कर पा रहे हो I hope.
अच्छा, toss based analysis head to head matches में चेकआउट कर लेंगे। Quinton de Kock batting first करते हुए 3 बार चले हैं, 4 बार में से बैटिंग सेकंड में 1 बार खेले थे, कुछ खास नहीं कर पाए थे। एडन मार्करम बांग्लादेश के सामने दोनों बार ही फ्लॉप गए हैं। डेविड मिलर, जैसे कि मैं बोल रहा था, एक ही बार आउट हुए हैं, नहीं तो सारा बार ऑल not out गए हैं, ठीक है। हेनरी क्लासन, मार्को यानसन, ये सारे प्लेयर्स खेले नहीं हैं। स्ट्रब्स का एक ही इनिंग है, इससे ज़्यादा हम कुछ जज नहीं कर सकते। रीजा हेनरिक्स का भी एक ही इनिंग है। रबाडा 3 विकेट बॉलिंग फर्स्ट करते हुए, 2 विकेट 1 विकेट बॉलिंग सेकंड करते हुए। महाराज एवरेज रिकॉर्ड है वर्सेस बांग्लादेश, ठीक है। अब उनके जगह अगर शामशी को खिलाते हैं, बेहतर रिकॉर्ड रखते हैं ये। नॉर्किया 4 विकेट 3 विकेट, आज भी कैप्टन वाइस कैप्टन के प्रबल दावेदार हैं। Bangladesh head to head match में शकीब अल हसन के नंबर्स अच्छे हैं, थोड़े बहुत बैटिंग थोड़े बहुत बॉलिंग से हर बार कुछ ना कुछ करके ही जाते हैं, तो इनको रख लेंगे। तस्किन अहमद यहाँ पे 2 विकेट बॉलिंग सेकंड करते हुए, 1 विकेट बॉलिंग फर्स्ट करते हुए, 2 बार फ्लॉप भी गए हैं, बट क्योंकि रिदम में है और पिच पेसर्स को फेवर करता है तो हम रख सकते हैं इनको। लिटन दास के नंबर्स बहुत अच्छे नहीं है, हमेशा देखेंगे ऑलमोस्ट 100 या 100 के नीचे के स्ट्राइक रेट से खेले हैं, मुझे ज़्यादा ट्रस्ट नहीं है इन पे, रीसेंट फॉर्म भी बहुत खास नहीं है, ठीक है। मोहम्मदुल्लाह रियाद वर्सेस साउथ अफ्रीका बहुत कोई खास रिकॉर्ड नहीं रखते। आफिफ हुसैन तो खेल ही नहीं रहे। नीचे चलेंगे, यहाँ पे मुस्तफिजुर रहमान, ये भी कुछ खास नंबर्स नहीं रखते versus South Africa. Soumya Sarkar batting second करते हुए 5 में से 3 बार चले हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो बैटिंग सेकंड में डिफरेंशियल प्लेयर के तौर पे आप ट्राई कर सकते हैं, क्या पता part time right arm medium भी आज डाल जाए। मेहदी हसन खेल नहीं रहे, ठीक है। अच्छा, प्लेयर बैटल्स के बारे में बात करेंगे। साउथ अफ्रीका के बैटर्स वर्सेस बांग्लादेश के bowlers. Quinton de Kock Mustafizur Rahman के सामने काफ़ी अच्छा खेले हैं। शोरीफुल इस्लाम जो इस मैच में खेलने चाहिए मेरे हिसाब से, 4 बॉल में सिर्फ 1 रन किए हैं T20 format के अंदर, ज़्यादा सैम्पल साइज नहीं है, बट ODI में 33 बॉल्स खेल के 52 रन किए हैं, एक बार भी आउट नहीं हुए हैं शोरीफुल इस्लाम के सामने, तो कंफर्टेबली खेले हैं। तस्किन के सामने भी क्विंटन डिकॉक कंफर्टेबली खेले हैं, जिनको आज फेस करना पड़ेगा, 17 बॉल में 34 रन। शकीब के सामने भी ठीक खेले हैं। Mehidy Hasan right arm off spinner, इनके सामने थोड़ा सा फंस के खेले हैं, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा, ठीक है, एक बार आउट हुए हैं। रीजा हेंड्रिक्स शोरीफुल इस्लाम के सामने 3 बॉल में 2 रन बनाए हैं, एक बार आउट हुए हैं वनडे फॉर्मेट में। तस्किन के सामने 5 बॉल में एक बार आउट हुए हैं, 4 रन बना के T20 format में, ठीक है। एडन मार्करम तस्किन के सामने फंसे हैं, 3 बॉल में एक बार आउट हुए हैं T20 format के अंदर। और शकीब के सामने देखो ये वाला वनडे फॉर्मेट में 54 बॉल 41 रन, 2 बार आउट हो चुके हैं वनडे फॉर्मेट के अंदर, ठीक है। हेनरी क्लासन मुस्तफिजुर रहमान के सामने 5 बॉल में 2 रन, एक बार आउट हुए हैं। ट्रिस्टन स्टब्स शकीब के सामने, ये स्पिन को थोड़ा सा फंस के ही खेलते हैं, वैसे पेस को काफ़ी अच्छा खेलते हैं बट स्पिन के सामने फंसते हैं। हो सकता है आज भी शकीब या रिशाद हुसैन के सामने ट्रिस्टन स्टब्स जल्दी चलता बने। डेविड मिलर का कोई खास मैचअप मिलेगा नहीं क्योंकि बांग्लादेश के सामने हमेशा not out ही जाते हैं। अब बांग्लादेश के बैटर्स वर्सेस साउथ अफ्रीका के बॉलर्स, अब देखो शोमो सरकार नॉर्किया के सामने एक ही बॉल पे आउट हो गया। रबाडा के सामने 8 बॉल में 18 तो बनाया, 2 बार आउट भी हो गया, मतलब हर 4 बॉल पे रबाडा इनको एक बार आउट कर देता है, ठीक है।
शांतो टीम के कैप्टन, नॉर्किया के सामने 2 बॉल में एक बार आउट हो गया, रन नहीं बनाए। यानसन के सामने 1 बॉल में एक बार आउट हो गया, ठीक है। लिटन दास शामशी के सामने खेल ही नहीं पाता, 7 बॉल में 2 बार आउट हो गया, सोचो। बाकी मोहम्मदुल्लाह रियाद रबाडा के सामने फंस के खेला है, 71 बॉल्स पे 59 रन, एक बार आउट हुआ है। हालांकि ये वनडे फॉर्मेट का है क्योंकि T20 में आमना सामना हुआ नहीं है, ठीक है। शामसी के सामने 19 बॉल में सिर्फ 5 रन, एक बार आउट हुआ है वनडे फॉर्मेट के अंदर। शकीब अल हसन शामसी के सामने 8 बॉल में एक बार, वही बात है, लेफ्ट हैंड बैटर और ये चाइनामैन स्पिनर। और नॉर्किया के सामने शकीब 3 बॉल में एक बार भी रन नहीं बनाया और एक बार आउट हुआ है। तंजिद हसन जो शुरुआत में आता है, इनके सामने मार्को यानसन। अब मार्को यानसन देखोगे लेफ्ट आर्म मीडियम फास्ट जो स्विंग करवाता है, और तंजिद हसन यहाँ पे खड़े हुए होंगे, ठीक है, लेफ्ट हैंड बैटर है। और मार्को यानसन इधर से आएंगे ओवर the wicket, आके ना इनके बॉडी से बॉल को बाहर लेके जाएंगे, आउट स्विंगर करते हैं विद the new ball. तो वहाँ पे जितने भी लेफ्ट हैंड बैटर्स हैं, ध्यान रखना, जितने भी लेफ्ट हैंड बैटर्स हैं जो शुरुआत में बैटिंग करते हैं, चाहे तंजिद हसन हो, शोमो सरकार हो, शांतो नंबर 4 पे आते हैं, उनके सामने मार्को यानसन का ना खतरा होगा, क्योंकि मार्को यानसन इस एंगल को प्रोड्यूस करते हैं और अगर फर्स्ट स्लिप सेकंड स्लिप रखेंगे तो मार्को यानसन भी विद the new ball आपको 2-3 विकेट निकाल के दे सकते हैं आज। ध्यान रखना, काफ़ी अच्छे CVC option होंगे। दोस्तों ये हम कहाँ पे आ गए, dream11 application पे, जहाँ पे हमारा चल रहा है कितना, 1.5 करोड़ का गिव अवे। कितना, 1.5 करोड़ का गिव अवे। कहाँ पे आना है आपको, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से dream11 पे आना है। 10 महिंद्रा थर्ड और 10 रॉयल एनफील्ड हंटर बाइक्स आपको मिल रहा है Vitality Blast and T20 world cup को मिला के, ठीक है। अब साउथ अफ्रीका वर्सेस बांग्लादेश वाले मैच में चलते हैं। मैंने 2 टीम बनाया है इस मैच के लिए, मैं आपको दिखाऊंगा, लॉजिक भी समझाऊंगा। सबसे पहले लाइव फैंटेसी में चलते हैं। लाइव फैंटेसी क्या है? अच्छा, लाइव फैंटेसी में आपको मैच जब चलेगा ना, मैच शुरू होगा, अब शुरुआत के 5 ओवर में कैसा क्या हो सकता है उसके लेके एक टीम बनाना है। 5 ओवर खत्म हो गया, 6वें ओवर से 10वें ओवर तक कैसा क्या हो सकता है फर्स्ट इनिंग में, उसके रिगार्डिंग एक कॉम्बिनेशन बनाना है। और हर एक लाइव फैंटेसी का ना अलग अलग लीग्स आपको देखने को मिल जाएंगे। आराम से मैच देखते देखते आप फैंटेसी खेल सकते हैं। यह है लाइव फैंटेसी यहाँ पे, क्योंकि एंट्री फी भी यहाँ पे काफ़ी कम है, जैसे कि आप देख सकते हैं 2, 3, 4 मेंबर्स के अंदर, ठीक है। अब उसके बाद MVP fantasy. MVP fantasy में आपको एक प्लेयर चुनना होता है। अब देखो यहाँ पे मुझे लग रहा है ना क्विंटन डिकॉक सबसे बेहतर होंगे अगर साउथ अफ्रीका बैटिंग सेकंड करता है। अगर साउथ अफ्रीका बैटिंग फर्स्ट करता है डेविड मिलर, क्योंकि नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं, ठीक है। और बांग्लादेश के पास राइट आर्म ऑफ स्पिनर उस तरीके से कोई नहीं है मोहम्मदुल्लाह को छोड़ के, तो डेविड मिलर अच्छे हो सकते हैं। और इधर से मुझे लग रहा है सबसे बेस्ट मार्को यानसन, क्योंकि सामने 4-4 जो है ना लेफ्ट हैंड बैटर्स है, मार्को यानसन का नेचुरल एंगल बाहर की तरफ होगा और ये आउट कर सकते हैं। अगर इनके साथ नहीं जाना तो रबाडा के साथ तो बिल्कुल जाइएगा, ठीक है। तो ये हो गया MVP fantasy. उसके बाद चलते हैं ओपिनियन फैंटेसी। यहाँ पे आपसे सवाल पूछा जाएगा कि कौन सा टीम जीतेगा। यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, यहाँ एक मिनट <laughs> यहाँ पे क्वेश्चन है, ऊपर चला गया। हाँ, साउथ अफ्रीका क्या ये मैच जीतेगा? अगर हाँ लग रहा है आपको तो येस पे क्लिक कीजिए, इन्वेस्ट कीजिए। अगर आपको लग रहा है कि नहीं बांग्लादेश जीतेगा तो नो पे क्लिक कीजिए, इन्वेस्ट कीजिए। मैं येस पे क्लिक करूंगा और इन्वेस्ट कर लूंगा। मुझे लग रहा है South Africa out and out favourite है definitely. Team winning the toss will choose to bat. क्या आप जो भी कैप्टन टॉस जीतेंगे बैटिंग फर्स्ट लेंगे? मुझे नहीं लगता, ऐसे विकेट पे कौन बैटिंग फर्स्ट लेगा, तो मैं नो पे क्लिक करके इन्वेस्ट कर लूँगा। ऐसे कुछ सवाल है आसान वाला जो आप आंसर देके ना आराम से इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो आइए ट्रेडिंग में इन्वेस्ट कीजिए। REAL11 application पे डिस्क्रिप्शन में लिंक है और हमारे गिव अवे में पार्टिसिपेट कीजिए। अच्छा, स्मॉल लीग का कॉम्बिनेशन डिस्कस करेंगे। यहाँ पे क्विंटन डिकॉक को मैंने लिया है विकेट कीपिंग सेक्शन में। लिटन दास को लेने का कुछ ज़्यादा सवाल उठता नहीं है मेरे मन में। Plus Heinrich Klaasen wicket keeping नहीं कर रहे, थोड़ा सा नीचे बैटिंग कर रहे हैं। अगर वन साइडेड मैच हुआ तो वहाँ पे क्विंटन डिकॉक अच्छा पॉइंट्स दे सकते हैं बोथ कीपिंग एंड बैटिंग से। रीजा हेनड्रिक्स ठीक ठाक रिदम में है, इनके जगह आप ट्रिस्टन स्टोब्स को भी ट्राई कर सकते हो अगर करना चाहते हो तो, ठीक है। अगर साउथ अफ्रीका बैटिंग फर्स्ट करता है तो डेविड मिलर बेहतर ऑप्शन होंगे। मैं डेविड मिलर का नाम भूल गया था, डेविड मिलर बेहतर ऑप्शन होंगे अगर साउथ अफ्रीका बैटिंग फर्स्ट करता है। ध्यान देना, ट्रम्प प्लेयर, ठीक है। उधर से सोमो सरकार ट्रम्प प्लेयर, इधर से डेविड मिलर ट्रम्प प्लेयर, ठीक है। अच्छा, इधर से शकीब अल हसन ऑलराउंडर सेक्शन में लेना ही है क्योंकि सामने मिडिल ऑर्डर में सारे राइट हैंड बैटर्स है। रीजा हेनड्रिक्स ले लो, स्ट्रब्स, क्लासेन, मार्को यानसन, ठीक है। उस लॉजिक से ना अब रिशाद हुसैन को ले सकते हो, बट मुझे उन पर ज़्यादा भरोसा नहीं है, मुझे उतना क्वालिटी स्पिनर नहीं लगते, एवरेज स्पिनर है, ठीक ठाक है। यहाँ पे मार्करम को उसी कारण से लिया है जो कि मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में बताया था। जो बांग्लादेश टीम है उनके पास 4-4 लेफ्ट हैंड बैटर्स है, तो शायद ये कुछ ओवर्स बॉलिंग कर जाएगा, शामशी नहीं खेलते हैं तो। मार्को यानसन को कैप्टन किया है, लॉजिक अभी मैंने आपको बताया। रबाडा, नॉर्किया, बार्टमैन, महाराज, सारे बॉलर्स मैंने कवर कर लिए हैं साउथ अफ्रीका की तरफ से। और तस्किन क्योंकि रिदम में है, एक दो विकेट लेके आपको दे सकते हैं, तो बैटर से ज़्यादा पॉइंट्स देके ही जाएगा। प्लस मुस्तफिजुर रहमान क्योंकि आपका ओपोनेंट के पास भी होगा और एक आधा विकेट ये भी ले लेते हैं, ठीक है। तो ये मेरा पहला कॉम्बिनेशन है। मैं इस टीम में, मतलब इस मैच में ना दो टीम के साथ खेलूंगा क्योंकि सीवीसी में मुझे कन्फ्यूजन है। कॉम्बिनेशन यही रहेगा, कैप्टन वाइस कैप्टन में मैंने स्विच किया है। दूसरे कॉम्बिनेशन में मैंने नॉर्किया को कैप्टन बनाया है क्योंकि हेड टू हेड में नंबर्स बहुत बेहतरीन है। वाइस कैप्टन मैंने मार्को यंसन को दिया है, यहाँ पे वाइस कैप्टन आप ओटलिन बार्टमैन को भी दे सकते हो। इन्हीं तीनों में से आपको सीवीसी करना है, बाकी किसी के ऊपर ज़्यादा देखना नहीं है, ठीक है। स्मॉल लीग खेल रहे हो या ग्रैंड लीग, इन्हीं तीनों में से आपको सीवीसी करेंगे ज़्यादा बेहतर होगा, स्पेशली 2, 3, 4 मेंबर्स के अंदर। बाकी कॉम्बिनेशन वही है, लॉजिक्स भी वही है। बाकी अगर साउथ अफ्रीका बैटिंग फर्स्ट करते हैं, मैं चेंजेस करूँगा टीम में, और मैं updated combination with logic audio वगैरह मैं TELEGRAM पे डाल दूंगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में एंड पिन्ड कमेंट के अंदर मिल जाएगा, एकदम पहला वाला ऊपर वाला कमेंट है, ठीक है। आप वहाँ से जुड़ सकते हैं। धन्यवाद आपका इस वीडियो को अपना कीमती समय देने का, शुक्रिया।